गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोरोना वायरस के कारण हमारी हरियाणा सरकार शिक्षा विभाग ने एक ऐप लॉन्च की है, जिसका नाम है Avsar app, जो कि सभी विद्यार्थियों के लिए और अध्यापकों के लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होने वाली है। तो प्यारे बच्चों, आइए इस वीडियो में हम Avsar app को Install करना और उस पर खुद को Register करना सीखते हैं। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों, आपने अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और उसके सर्च बार में Avsar app को टाइप कर देना है। जैसे कि आपके स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पर Avsar app के सामने ओपन बटन लिखा हुआ है, लेकिन मैंने इस ऐप को Install किया हुआ है इसलिए यहाँ पर ओपन नज़र आ रहा है। जैसे ही आप पहली बार इसको Install करेंगे तो यहाँ पर Install का बटन नज़र आएगा, तो आपने उसे क्लिक करके सबसे पहले Avsar app को अपने फ़ोन में Install कर लेना है। उसमें कुछ समय लग सकता है, तो धैर्य बनाए रखें और फ़ोन में Avsar app को Install होने दें। उसके बाद आपके फ़ोन में जैसे ही Avsar app डाउनलोड हो जाएगी, Install हो जाएगी, तो उसका आइकॉन आपको फ़ोन के अंदर नज़र आएगा। तो आपने वहाँ से Avsar app को ओपन कर लेना है। इस प्रकार से जब आप Avsar app को ओपन करेंगे तो वहाँ पर हमें दो ऑप्शन नज़र आएंगे, पहला स्टूडेंट का और दूसरा टीचर का। अब आप तो स्टूडेंट हैं तो आपने स्टूडेंट वाले बटन को क्लिक करना है, जो कि पहले से ही क्लिक किया हुआ है, तो आपने उसको चेक कर लेना है। अब उसके बाद हमने अपनी डिटेल्स जो है नीचे फॉर्म में भरनी है। तो सबसे पहले हम डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे। तो जैसे ही आप डिस्ट्रिक्ट वाले बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस प्रकार से सभी डिस्ट्रिक्ट जो है वो नज़र आएंगे। तो आपने वहाँ से, जैसे कि हमारा डिस्ट्रिक्ट करनाल है तो हमें करनाल को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इसी प्रकार से हम ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे। अब जैसे हमारा ब्लॉक जो है वो नीलोखेड़ी है तो हम नीलोखेड़ी को सिलेक्ट करेंगे। इस प्रकार से फिर आपने अपने स्कूल को चुनना है। अब हम जैसे ही स्कूल वाले बॉक्स पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पर हमारे सामने स्कूल के कोड और स्कूल का नाम आपको नज़र आएगा। तो प्यारे बच्चों, आपको अपने स्कूल का कोड पता होना चाहिए। जैसे कि हमारे स्कूल का कोड है चौदह दो सौ सत्तर। तो सबसे पहले हम चौदह दो सौ सत्तर स्कूल के कोड को देखेंगे और वहाँ पर अपने स्कूल का नाम देखेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं चौदह दो सौ सत्तर और सामने लिखा हुआ है गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल कोयर। तो हमने यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है और उस जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके बॉक्स के अंदर चौदह दो सौ सत्तर गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल कोयर नज़र आएगा। तो ये आपने अच्छे से चेक कर लेना है। उसके बाद प्यारे बच्चों, हम अपनी कक्षा को सिलेक्ट करेंगे।
तो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं, हमारे सामने पाँच कक्षाएँ नज़र आ रही हैं। तो जैसे कि हमारी कक्षा पाँचवीं है तो हम क्लास फिफ्थ को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद अगला बॉक्स है नेम का, तो यहाँ पर हमें अपने नाम को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप इस बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो आपको आपकी कक्षा के सभी बच्चों की लिस्ट नज़र आएगी। वहाँ पर आपने अपने नाम को सिलेक्ट कर लेना है और भर लेना है। अब जैसे कि यहाँ पर मैं एक बच्चे का नाम जैसे कनिष्का है, कनिष्का को सिलेक्ट कर लेता हूँ तो वहाँ पर नेम के सामने आप देख रहे हैं कनिष्का का नाम आपको नज़र आएगा। अब अगला बॉक्स हमारा है डेट ऑफ बर्थ का, यानी जन्म तारीख। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों, मैंने आपके व्हाट्सएप ग्रुप पर आपकी डेट ऑफ बर्थ से संबंधित पीडीएफ फाइल शेयर की है, तो वहाँ से आप उसको ओपन करके अपनी डेट ऑफ बर्थ को देख सकते हैं और फिर यहाँ पर उसको लिख सकते हैं। तो जैसे कि हमने यहाँ पर कनिष्का को सिलेक्ट किया है तो हम यहाँ पर कनिष्का की डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे। जैसे उसकी डेट ऑफ बर्थ है तीन दिसंबर 2009, तो सबसे पहले हम दिन यानी तीन, उसके बाद मंथ यानी बारह और उसके बाद ईयर यानी 2009 को टाइप करेंगे और डन कर देंगे। जैसे ही यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ लिखी जाएगी तो आपने कंटिन्यू के बटन को क्लिक कर देना है और इस प्रकार से आप देखेंगे कि आपकी Avsar app पर आपकी प्रोफाइल जो है वो एडिट हो चुकी है। आपने Avsar app पर अपने आप को अच्छे से Register कर लिया है और साथ में आपका नाम और आपका एस आर एन नंबर भी नज़र आएगा। तो प्यारे बच्चों, इस प्रकार से आप Avsar app को Install कर सकते हैं और ख़ुद को Register कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, अगले वीडियो में हम Avsar app को किस प्रकार से उपयोगी बना सकते हैं, किस प्रकार से उस ऐप के माध्यम से हम सीख सकते हैं, वो आपको सिखाया जाएगा। तब तक के लिए घर पर रहिए, पढ़ते रहिए और सुरक्षित रहिए। Thank you.